देश के करीब आठ करोड़ से ज्यादा किसानों को केंद्र सरकार के द्वारा होली के ठीक पहले बड़ा मुनाफा मिल चुका है। आपको बता दें, मोदी सरकार ने सोमवार को देश के करोड़ों किसानों को पीएम किसान सम्मान निधि की अगली किस्त का पैसा दे दिया है। Pm Modi ने तेरहवीं किस्त जारी कर दी है, लेकिन अभी भी कई ऐसे किसान हैं जिनके खाते में तेरहवीं किस्त का पैसा नहीं आया है। बिहार से भी ऐसी शिकायतें सामने आ रही हैं जहां ये कहा जा रहा है कि कई किसानों के अकाउंट में पैसे नहीं आए हैं। तो अगर आप भी उन किसानों में से एक हैं या किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जिसके खाते में तेरहवीं किस्त का पैसा नहीं पहुंचा है, तो आपको हम बताएंगे आज कि कैसे आप इसकी जांच करें, शिकायत करें ताकि आपके अकाउंट में पैसे आ सके। साथ ही किसान सम्मान निधि योजना किस्त से वंचित लोगों को इसके पीछे की वजह भी आगे की रिपोर्ट में हम बताएंगे। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत देश के सभी किसानों को होली के ठीक पहले पैसे दे दिए हैं। सरकार की तरफ से तेरहवीं किस्त सोमवार को जारी कर दी गई है, जिसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से किसानों को होली के तोहफे के तौर पर तेरहवीं किस्त के रूप में सोलह हजार करोड़ रुपए को देखा जा रहा है। लेकिन कई ऐसे भी किसान हैं जो आज भी सरकार के द्वारा दिए जाने वाले किस्त का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि उनके अकाउंट में अभी तक तेरहवीं किस्त का पैसा नहीं पहुंचा है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को साल में छह हजार रुपए दिए जाते हैं। तीन किस्त के रूप में ये सारे पैसे उनके अकाउंट में आते हैं। सीधे किसान के अकाउंट में केंद्र सरकार के द्वारा ये पैसे भेजे जा रहे हैं। दो दो हजार करके तीन बार में ये किस्त अकाउंट में आते हैं। लेकिन अब ऐसे मामले सामने आ रहे हैं जहां कई ऐसे किसान हैं जिन्हें तेरहवीं किस्त मिलने में काफी दिक्कत हो रही है। उनके साथी के अकाउंट में पैसे आ चुके हैं, लेकिन उन्हें ये किस्त अभी तक नहीं मिल पाई है। तो सबसे पहले तो आपको हम बता दें कि नए नियम के अनुसार ऐसा भी हो सकता है कि किसानों के बैंक में तेरहवीं किस्त का पैसा आए ही ना, और वजह यह है कि उन्होंने अभी तक निर्देशानुसार आधार और भूमि रिकॉर्ड का जांच नहीं करवाया हो। तेरहवीं किस्त तभी किसानों के अकाउंट में आएगी जब वो अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को सही साबित कर पाएंगे। किस्त तभी मिलेगा जब लाभार्थी ई केवाईसी करवाएंगे। आधार और भूमि रिकॉर्ड के सत्यापन के बाद ही किसानों को तेरहवीं किस्त देने का निर्देश दिया गया है। सरकार ने सभी जिला के कृषि संबंधित विभागों के कर्मचारियों को ये जनता के बीच जागरूकता अभियान चलाने को भी कह दिया है। बावजूद इसके अभी तक करीब सोलह लाख ऐसे किसान हैं जिनके आधार और भूमि रिकॉर्ड के जांच के लिए रुचि उन्होंने नहीं दिखाई है। और प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना के तहत करीब चौरासी लाख लोगों को फायदा मिलता है, जिसमें से पैंसठ लाख से ज्यादा लोगों ने अपने कागजात की जांच करवा ली है। लेकिन अभी भी दस से पंद्रह लाख ऐसे किसान हैं जिन्हें पता नहीं है कि इस प्रक्रिया के बारे में इसको कैसे पूरा करना है, और अगर पता भी है तो वो लापरवाही बरत रहे हैं। और यही बड़ी वजह है कि तेरहवीं किस्त की राशि खाते में अभी तक नहीं भेजी गई है और अब किसान शिकायतें कर रहे हैं कि सरकार ने उन्हें पैसे नहीं दिए। तो वहीं अगर आपको ये पता लगाना है कि आपकी वो किस्त मिलेगी या नहीं, तो फिर आपको पीएम किसान योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। वहां ई केवाईसी के स्टेटस के बारे में जांच करनी होगी, जहां आपको दिखेगा कि ई केवाईसी के स्टेटस के पास नो लिखा आ रहा है, तो इसका मतलब साफ है कि तेरहवीं किस्त के हकदार आप नहीं होंगे और तब तक नहीं होंगे जब तक आधार और भूमि रिकॉर्ड की जानकारी आप विभाग को नहीं देते, उसका सत्यापन नहीं करवाते। तो वहीं अगर गलत डॉक्यूमेंट्स दिखा रखकर इस योजना से किस्त का फायदा आप उठा रहे हैं तो अब आपको जुर्माना भी देना होगा, आपसे सरकार वसूली करेगी। इतना ही नहीं बल्कि अगर आप फर्जी किसान बनकर सरकार से फायदे अभी तक ले रहे थे तो सरकार आपसे वसूली करेगी। और ऐसा हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि अभी तक करीब 26 करोड़ फर्जी डॉक्यूमेंट्स पर किसान बने योजना का लाभ ले रहे लोगों से वसूली की जा चुकी है। एक तरफ सरकार किसानों को पैसे देकर मदद कर रही है तो दूसरी तरफ वैसे किसानों की भी खोजबीन कर रही है जो फर्जी डॉक्यूमेंट्स देकर ऐसी योजना का लाभ उठा रहे हैं। सरकार हर संभव कोशिश कर रही है कि पैसे किसी भी फर्जी अकाउंट में ना चले जाएं। अगर ऐसा हुआ तो कोई भी फर्जी डॉक्यूमेंट्स देकर खुद को किसान बताकर इस योजना का लाभ उठा रहा होगा तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। बात बिहार की हो या फिर उत्तर प्रदेश की, दोनों जगह काफी संख्या में किसान पीएम किसान सम्मान निधि योजना का लाभ उठाते हैं। केंद्र सरकार के निर्देश के बाद राज्य सरकार फर्जी किसानों का पता लगा रही है और उन्हें पकड़कर उनसे वसूली भी कर रही है। इतना ही नहीं बल्कि हाल ही में एक रिपोर्ट भी सामने आई थी जहां ये बताया गया था बिहार सरकार ने भी ऐसे इक्यावन हजार किसानों से करीब 40 करोड़ रुपए की वसूली करने की बात कही थी, जबकि उनमें से काफी किसान ऐसे हैं जो हर साल अपना इनकम टैक्स भी भरते हैं। बावजूद इसके पीएम किसान योजना का फायदा उठा रहे हैं। ऐसे किसानों को सरकार को जून महीने तक पैसे वापस लौटाने होंगे। फर्जी पहचान से पीएम किसान का लाभ उठा रहे लोगों पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी और अगर इसके बाद भी पैसे नहीं लौटाए जाते हैं तो वो जेल भी जा सकते हैं। ऐसे में अगर आप भी फर्जी पहचान से इस योजना का लाभ उठाते हैं तो सावधान हो जाइए, वरना या तो आपकी पॉकेट खाली होंगी या फिर आप जाएंगे जेल के भीतर। और अगर ऐसा कुछ नहीं है तो फिर डॉक्यूमेंट्स का सत्यापन करवा लीजिए, वरना तेरहवीं किस्त आपको अभी भी नहीं मिलेगी। बाकी आप हेल्पलाइन नंबर पर फोन कर उसकी जानकारी भी ले सकते हैं, शिकायत भी दर्ज करवा सकते हैं। सरकार की ओर से टोल फ्री नंबर किसानों के लिए जारी किया गया है, जो कि आपको हम बताते हैं। तो नंबर है एक पाँच पाँच दो छः एक या फिर एक आठ शून्य शून्य एक एक पाँच पाँच दो छः पर कॉल करके आप इससे संबंधित जानकारी हासिल कर सकते हैं। बाकी इससे जुड़ी कोई नई जानकारी सामने आती है तो आप तक हम उसे जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप अपनी राय इस पूरी खबर को लेकर कमेंट सेक्शन में साझा कर सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहिए जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।